Welcome to Red Tech channel, a new way to learn. तो आज हम BASIC PHYSICS में पढ़ेंगे Radiation and x-ray tubes के बारे में। Please watch the previous video before watching this, the link is given in the description. So let's begin. Radiation and x-ray tubes. Basically X-rays जो प्रोड्यूस होते हैं x-ray tube में वो आइसोट्रोपिकली होते हैं। आइसोट्रोपिकली मीन्स जिनकी इंटेंसिटी इक्वल होती है ऑल डायरेक्शन में, उसको हम आइसोट्रोपिकली या आइसोट्रोपिक कहते हैं। अब जो हमारा प्राइमरी एक्सरे बीम है वो एक्सरे की जो विंडो है उससे बाहर जाती है, वो पेशेंट को डायरेक्ट करती है या पेशेंट की तरफ, which is directed toward the patient. और जो हमारी radiation that is incident on the patient, जो हमारी रेज पेशेंट के ऊपर इंसिडेंट करती है वही हमारी एक तरह से यूज़फुल एक्सरे बीम होती है। जो हमारी प्राइमरी बीम है वो रेडियोग्राफिक और फ्लोरोस्कोपिक इमेज बनाती है, और जो x-ray tube सराउंडेड में होती है वो लेड से एब्जॉर्ब हो जाती है, जो कि हमारी हो जाती है अनवांटेड Radiation होती है, वो वो हमारी एब्जॉर्ब हो जाती है बाय लेड। अब इसमें leakage radiation भी होती है। जो leakage radiation है वो, वो Radiation होती है जो ट्रांसमिटेड होती है x-ray tube के हाउसिंग से बाहर जो ट्रांसमिट हो जाती है उसको हम leakage radiation कहते हैं। अब leakage radiation should not exceed 1 milligray per hour. अब जो हमारी leakage radiation है उसकी जो, उसकी जो क्वांटिटी है वो 1 मिली ग्रे पर आवर और उसका जो डिस्टेंस है at a distance of 1 metre from x-ray tube से नहीं होना चाहिए। ये हमारा एक स्टैंडर्ड मेंटेन है कि 1 milligray per hour at a distance of 1 metre से अगर हम मेज़र करते हैं तो इतने Radiation, इससे ज़्यादा Radiation एक्सीड नहीं होनी चाहिए, ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अब जो हमारे leakage radiation है इसको हम मेज़र्ड करते हैं x-ray tube ऑपरेटेड कब करते हैं, जब हम मैक्सिमम टेक्निक अप्लाई करते हैं। Maximum technique in the sense कह सकते हैं कि हाई जो उसमें मैक्सिमम केवी है और एम ए है, और जो हमारा कोलिमेटर होता है वो हमारा फुल्ली क्लोज्ड होता है, उस केस में हम leakage radiation को मेज़र कर पाते हैं। अगर कोलिमेशन ओपन होगा तो वो रेज डायरेक्टेड हो जाएगी, विंडो से बाहर चली जाएगी, बट हमें leakage radiation चेक करने के टाइम पर कोलिमेटर को क्लोज्ड रखना होता है, फुल्ली क्लोज्ड, और मैक्सिमम केवी और एम ए अप्लाई करना होता है।
फिर बात आती है स्कैटर Radiation की। स्कैटर Radiation वो Radiation होती है जो डेविएट करती है अपनी डायरेक्शन को, यानी कि जब x-ray tube से निकलती है तो वो डायरेक्शन चेंज कर लेती है। जो हमारा टारगेट है, जो हमारा पेशेंट है मेनली, उस पर ना जा, उस पर नहीं जाती, बल्कि डेविएशन हो जाती है उसकी डायरेक्शन में, उसको हम स्कैटर Radiation कहते हैं मेनली। फिर आता है पॉइंट एक secondary radiation. Secondary radiation mainly दोनों को हम कहेंगे, जो सम ऑफ लीकेज और स्कैटर Radiation है, इन दोनों को ही हम सेकेंडरी Radiation कहेंगे। सेकेंडरी Radiation जो होती है वो हमारी कोई भी यूज़फुल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं करती, एक तरह से अननेसेसरी एक्सपोजर होता है जो कि एनी पर्सनल को एक्सरे रूम में लगता है, क्योंकि एक तो leakage radiation है, लीकेज हो रही है वो, और एक स्कैटर Radiation है अपने पाथ से डेविएट हो रही है, तो वो कहीं भी हमारी जो इंटरेस्ट ऑफ एरिया है या हमने जो एक्सरे परफॉर्म करना है उसमें कोई भी उसका इंफॉर्मेशन नहीं देता है, इसलिए एक तरह से ये अननेसेसरी एक्सपोजर हो जाता है to any personal in the x-ray room. अब जो ऑपरेटर है उसको, ऑपरेटर को काम करते वक्त प्रोटेक्टिव अपीयरेंस पहनने चाहिए या प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट पहनने चाहिए, या कोई भी ऐसा प्रोटेक्टिव मोबाइल प्रोटेक्टिंग बैरियर होता है उसके पीछे स्टैंड बाई होना चाहिए, जिससे कि उसको मिनिमाइज़ कर सके या उसको Radiation कम लगे, क्योंकि हर किसी मशीन में कुछ ना कुछ leakage radiation होती है जो कि हमारी होती है सेकेंडरी Radiation. कोई भी ऑपरेटर अगर वर्क करता है तो उसको सेकेंडरी Radiation लगने का खतरा रहता है, इस वजह से उसको प्रोटेक्शन मस्ट होती है, वियर प्रोटेक्टिव अपीयरेंस। तो ये था हमारा Radiation and x-ray tube के बारे में। So that's all for this video. Do subscribe if you like and thanks for watching.